बीजेपी नेता मध्रदेश की पूर्व मुख्य मंत्री उमा भारती फैक्चर हो जाने के बाद इन दिनों आराम कर रही हैं इस आराम के दोरान उमा भारती प्रधान मंत्री नरेन मोदी के मिज्जाज और कारिशेली पर एक किताब लिखेंगी 17 नवंबर को रिशिकेश में गिरने से बीजेपी नेता उमा भारती के पैर में फैक्चर हो गया इस दोरान देड़ महिने के आराम के दोरान विप्रधान मंत्री नरेन मोदी को लेकर किताब लिखेंगी शुकरवार को ट्विट कर उमा भारती ने इस बात की जानकारी दी उमा भारती तेड़ महिने तक आराम करेंगी उमा भारती ने लिखा है कि इस दोरान भे नरेन मोदी के साथ अपने अनुभवों को साच्छा करेंगी उमा भार्थी ने लिखा मैंने चार साल पहले कहा था कि मैं नरिन मोधी जी पर किताब लिखूंगे मैं पीएम नरिन मोधी को अपना गुरु बड़ा भाई मानती हूँ साथ ही उन्हें विधाता की भुमंडल पर अनोखी देन मानती हूँ मैं उन्हें 1973 से जानती हूँ जब मैं 12 साल की थी मैंने उन्हें बहुत ध्यान से एवम गौर से देखा है उनकी जिस विशिष्ट शक्ती को देखकर सारा विश्व उनका प्रशनशक है वह शक्ती तो उन्हें भगवान निर्दी है किन्तु उस शक्ती के योग अपने शरीर एवम मन को अपनी साथना के जरीए उन्होंने तयार किया है उमा भारती ने लिखा उन पर मैं जो संस्म्रेंड लिखूंगी वह उनकी सहमती लेकर ही सारजने करूंगी किन्तु लिखने का काम इन तेड़ महिने में पूरा कर लूंगी कर दो काम भारती लेकर वह उनकी समय है आप देख रहे हैं तखल न्यूज चजाओ फिर्जा सिर्एली साहिं सिर्एली सेले रहे हैं कि ऑ्माuk आप경